So hello friends, this is Anshul Gupta and आज हम बात करने वाले India के कुछ टॉप मोस्ट battery startups के बारे में। गाइस, हम सभी जानते हैं कि India पर electricvehicles की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। गाइस, जब से India में tesla आई है तब से जो electricvehicles का जो मार्केट होता है वो और ज़्यादा ग्रो कर रहा है और ये आगे जाके फ्यूचर में बढ़ने ही वाला है। और India में इतनी ज़्यादा आबादी है कि इतनी ज़्यादा डिमांड आने वाली है electricvehicles की। तो हम जानते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल मतलब इलेक्ट्रिक बैटरी, क्योंकि सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल में इलेक्ट्रिक बैटरी ही इंपॉर्टेंट होती। यहाँ तक कि लगभग 30% से ज़्यादा का कॉस्ट सिर्फ इलेक्ट्रिक बैटरी का ही रहता है electricvehicles में। तो हमें पता है कि बैटरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हमें बैटरी की technology पे काम करना चाहिए। इसीलिए आज हम बात करेंगे India के कुछ टॉप मोस्ट स्टार्टअप्स के बारे में जो कि battery technology को बहुत ज़्यादा इन्हेंस कर चुके हैं, नई technology बैटरी को ला चुके हैं। क्योंकि हमारे दिमाग में बना हुआ कि बैटरी मतलब सिर्फ lithium-ion battery, लेकिन ऐसा नहीं होता। India ने कई नई technology डेवलप की, lithium-ion batteries को भी कई जगह अपडेट किया गया और उसका नया वर्जन बना लिया है पूरी तरह से, कि रीयूजेबल batteries भी बन चुकी हैं। तो हम India के आज स्टार्टअप्स के बारे में बात करेंगे, तो चलिए एक एक करके इनको देखते हैं। सो गाइस, जो हमारा सबसे पहला स्टार्टअप है उसका नाम है log9-materials। अब इसको 2015 में फाउंड किया गया था। इनका जो मेन एम है वो है ग्लोबल एनर्जी जो हम यूज़ करते हैं उसे बिल्कुल एनवायरनमेंट फ्रेंडली करना। इसी को देखते हुए इन लोगों ने एक बहुत ही एडवांस बैटरी डेवलप की जिसका नाम है aluminium_fulecell_battery। अब इस बैटरी में मेजर तीन कॉम्पोनेंट्स है जो कि यूज़ होते हैं जिससे पावर जनरेट होती है। पहला होता है एल्यूमिनियम, दूसरा होता है वाटर, तीसरा है ग्रेफाइन। अब इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो भी काफ़ी आसान सा है। पहली बात यह है कि जो ग्रेफिन्स की लेयर होती हैं उसमें हम लोग वाटर को कांटेक्ट में लाते हैं। जब वाटर एल्युमिनियम शीट्स के कांटेक्ट में आ जाता है और एयर की प्रेजेंस रहती है तो पावर जनरेट होती है, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी या कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल चलने वाला है। तो गाइस, इसका जो बाय प्रोडक्ट रहेगा, मतलब जो इसका वेस्ट निकल के आएगा एल्युमिनियम का, वो भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। जो इसका बाय प्रोडक्ट होता है वो होता है एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड, पाउडर फॉर्म में आएगा। तो हम इसे रिसाइकल करके फिर नई बैटरियों में यूज़ करने के लिए बना सकते हैं। और गाइस, जो log9-materials की फाउंडर है उनका ये कहना है कि 300 किलोमीटर चलने के बाद हमें इस बैटरी को के जो एल्युमिनियम शीट्स होती हैं उनको निकाल के बस दूसरी शीट लगाना है और ये 2 से 3 मिनट में हो जाएगी और इसमें हमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाली। हर 300 किलोमीटर के बाद हमें ये एल्युमिनियम शीट्स को चेंज करना पड़ेगा और बस हम रेडी हैं नेक्स्ट 300 किलोमीटर को you, use करने के लिए। तो गाइस, ये बहुत ज़्यादा इफिशियंट technology होने वाली है और इनके फाउंडर्स ने कह दिया कि हम जगह जगह पे इनके जो चेंज बैटरी सेंटर्स होते हैं वो भी एस्टेब्लिश करेंगे कि ताकि जो रिप्लेसमेंट चेंज होता है वो भी हो सके।
हमारा नेक्स्ट स्टार्टअप है, सेकंड स्टार्टअप, उसका नाम है gegadyne_energy. इसको हम अपना बैटरी का सबसे अच्छा स्टार्टअप भी कह सकते हैं। गाइज इसका जो फाउंडेशन है वो 2015 में हुआ था और इसमें जो मेन कंपोनेंट इस बैटरी में यूज़ किया जाता है वो होता है कार्बन। अब हम जानते हैं कि इस बैटरी में जब कार्बन यूज़ किया जाएगा तो भारत में कितने बड़े-बड़े कार्बन के भंडार मौजूद हैं और हमें इसकी वजह से चाइना पे भी डिपेंड नहीं होना पड़ेगा किसी भी lithium-ion battery की वजह से, क्योंकि जितने भी lithium-ion batteries के भंडार है उस पर सब पे चाइना कब्जा कर बैठा हुआ है। तो हमें कार्बन खुद ही मिल, हमारे यहाँ है तो हम खुद ही यूज़ करेंगे, पूरी दुनिया में बांटेंगे इन batteries को। अब इसके जो मेन कंपोनेंट्स हैं वो कार्बन होने वाले हैं और इसकी वजह से ये हर मामले में lithium-ion battery से बहुत ज़्यादा अच्छी, इसकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा हाई है, इसकी जो चार्जिंग पावर है जीरो से सौ परसेंट होने में सिर्फ पंद्रह मिनट का टाइम लगता है इसे चार्ज होने में, और इसकी जो इफिशियंसी वो बहुत अच्छी होने वाली। गाइज इसकी जो लाइफ साइकिल होती है वो पचास परसेंट तक ज़्यादा अच्छी होती है lithium-ion battery के कंपैरिजन में। अब हम जानते हैं कि जब भी ये मार्केट में आ गई, कमर्शियली यूज़ होने लगी और काफ़ी बड़े स्केल पे होने लगी, तो हमारी जो electricvehicles पे डिपेंडेंसी चाइना पे वो भी ख़त्म हो जाएगी और ये कमर्शियली जब एक चीज़ पे electricvehicles पे यूज़ होने लगेगा तो धीरे धीरे इनका प्लान है कि हम और दूसरी चीज़ों पे, जैसे कि वॉचेस हो गई, फिर मोबाइल होगा, लैपटॉप होगा, इन सब चीज़ों में भी यूज़ करेंगे इनको और भारत की डिपेंडेंसी batteries के मामले में पूरी दुनिया से ख़त्म कर देंगे। सो गाइज अब हमारा जो नेक्स्ट स्टार्टअप है उसका नाम है जिप ट्रैक्स क्लीन टेक। ये दिल्ली का स्टार्टअप है, इसे 2016 में फाउंड किया गया था। ये लोग जितने भी lithium-ion battery यूज़ करी हुई होती हैं, फेंकी हुई होती हैं, उनको रीयूजेबल बनाते हैं, इनका लाइफ एक्सटेंशन बढ़ा देते हैं और इनकी जो सर्कुलर लूप रिसाइकलिंग होती है वो करते हैं। तो ये रीयूजेबल पूरी lithium-ion batteries को फिर से बना दिया जाता है। अब जब ये batteries फिर से रीयूजेबल बन जाती हैं तो ये लोग इनकी एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एक एडवांस technology जिससे ये लोग कंबाइन कर देते हैं बैटरी के साथ, तो जो बैटरी की लाइफ होती है वो तीस परसेंट तक बढ़ जाती है। अब इनके जो को फाउंडर हैं इस स्टार्टअप के, उनका कहना है कि जितनी भी हम lithium-ion batteries को फेंक देते हैं यूज़ करने के बाद कचड़े में, क्योंकि वो वेस्ट में ही जाती है, India में इतना अच्छा वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है कि batteries फिर से रिसाइकिल हो सके, तो वेस्ट में जब जाती हैं तो उनकी जो सेवेंटी से एट्टी परसेंट कैपेसिटी होती है वो तब भी बची हुई होती। तो ये लोग उन्हीं batteries को फिर से रिसाइकल करके रीयूजेबल बनाते हैं और उनको सेकेंड लाइफ देने का काम करते हैं। सो, हमारा जो नेक्स्ट स्टार्टअप है उसका नाम है lohum. इसे 2018 में फाउंड किया गया था और इनका जो मेन एम रहता है वो बैटरी लाइफ साइकिल सॉल्यूशन को प्रोवाइड करना रहता है। इसका मतलब होता है कि जो बैटरी हम लोग यूज़ कर चुके हैं उनको फिर से एक रीयूजेबल बनाना, उनको नई लाइफ देना, और जो batteries ये लोग रीयूज़ नहीं कर पाते हैं उनका जितना भी मटेरियल होता है वो पूरा एक्सट्रैक्ट कर देते हैं, पूरा जितने भी मटेरियल्स उस बैटरी के अंदर होते हैं पूरा निकाल लेते हैं और उस मटेरियल को नई बैटरी के लिए यूज़ करते हैं। और जो मटेरियल lithium-ion batteries में ज़्यादातर ये लोग lithium-ion batteries को एक्सट्रैक्ट करते हैं तो उसमें जो मटेरियल्स निकलते हैं जैसे ग्रेफाइट हो गया, कोबाल्ट हो गया, मैग्नीशियम सल्फेट हो गया, निकल सल्फेट हो गया, इन मटेरियल्स को यूज़ करते हैं नई लिथियम सेल्स बनाने में। और मेन इनका एम है lohum का कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पुरानी batteries को एक्सट्रैक्ट करना है मटेरियल उनके, या उनको फिर से रीयूजेबल बनाना है। जो lithium-ion batteries होती हैं, जब वो वेस्ट में चली जाती हैं तो उनके अंदर जो एलिमेंट्स होते हैं, मेटल्स होते हैं, उनकी वजह से जब वो वेस्ट में जाती हैं तो वो आग पकड़ लेती हैं, उसकी वजह से पॉल्यूशन होता है, जो सॉइल होती है वहाँ की वो पूरी पॉल्यूटेड हो जाती है। तो ये लोग रिसाइकल करने का काम करते हैं batteries को। तो हमारा सबसे लास्ट स्टार्टअप है, इसे हम सबसे ज़्यादा इनोवेटिव स्टार्टअप भी कह सकते हैं। इसका नाम है Aloe e-Cell. गाइज ये एक सेल का स्टार्टअप है जो छोटे सेल होते हैं। हम अक्सर जो सेल यूज़ करते हैं रिमोट में, किसी भी छोटी चीज़ में सेल यूज़ करे जाते हैं, उनमें कई सारे हार्मफुल केमिकल्स होते हैं, टॉक्सिक केमिकल्स होते हैं, जो कि हमारे एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं। जब जब हम यूज़ कर लेते हैं उनको अक्सर फेंक देते हैं और फिर बाद में कचड़े में जाके वो केमिकल्स जब लीक होने लगते हैं तो वो आग पकड़ लेते हैं, सॉइल को ख़राब कर देते हैं, पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं आग आग पकड़ने की वजह से। तो जो ये स्टार्टअप है Aloe e-Cell करके, इन लोगों ने इतना अच्छा इको फ्रेंडली सेल बना लिया है जो कि एलोवेरा जो हम लोग ज़्यादातर यूज़ करते हैं स्किन ट्रीटमेंट में, मेडिसिन बनाने के लिए यूज़ होता है, उसकी जो केमिकल एनर्जी होती है उससे इन लोगों ने इलेक्ट्रिकल एनर्जी बना ली है और पावर जनरेट की है। गाइज ये दुनिया का सबसे अच्छा इको फ्रेंडली सेल होगा। आज तक दुनिया में इतना अच्छा इको फ्रेंडली सेल कभी नहीं बना और 100% इको फ्रेंडली है और ये 100% made in India startup है, मतलब कोई भी चीज़ बाहर की नहीं है, पूरी चीज़ इंडिया में ही बनी हुई है। दूसरा इसका सबसे अच्छा प्रॉफिट है, आप लोग कहेंगे कि ये महंगा होगा फिर, लेकिन इसकी खास बात है कि ये 10% तक इसकी कॉस्ट कम है और ऊपर से 50% तक लॉन्गर टाइम तक चलने वाला। ऊपर से ये फार्मर्स को एक्स्ट्रा इनकम भी देके जाएगा। जब ये कंपनी स्टार्टअप चलने लगेगी तो ये लोग सेल्स को बनाएंगे तो इनको एलोवेरा की ज़रूरत पड़ेगी, तो ये लोग कहेंगे फार्मर्स से कि आप एलोवेरा उगाइए, तो फार्मर्स की भी इनकम जनरेट होगी और ऊपर से बायोडिग्रेडेबल 100% होगा, तो कोई भी वेस्ट नहीं जनरेट करना और कोई भी हार्मफुल नहीं हो पाएगा। तो बहुत ही अच्छा स्टार्टअप है ये Aloe e-Cell करके और बहुत ही ज़्यादा हमारे लिए प्रॉफिटेबल होने वाला है इंडिया के लिए और आत्मनिर्भर भारत के लिए। तो गाइज इन स्टार्टअप्स की एग्जीक्यूशन और आइडियाज़ कैसे लगे वो कमेंट्स में लिख के बताइए मुझे, और यही आइडियाज़ आगे चल के यही स्टार्टअप बनते हैं और यही स्टार्टअप इंडिया के मल्टीनेशनल कंपनीज बड़ी होके बनती हैं। और जो चाइना पे डिपेंडेंसी हमारी batteries के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, ये भी कम करेगी और भारत को आत्मनिर्भर बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है और भारत जो है एक दिन खुद डिपेंड हो जाएगा मैन्युफैक्चरिंग के मामले में पूरी तरह से। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।